So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपकी क्लास टेंथ की जो नई वाली NCERT बुक है ना, उसकी एक्सरसाइज नंबर 1.1 का क्वेश्चन नंबर सिक्स कराऊंगा। तो देखो यार, ये जो क्वेश्चन है ना, बच्चों को दिखने में बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है एक्चुअली में, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। तो आपको ना मैं एक बहुत ही छोटा सा ट्रिक बताऊंगा जिससे ये जो क्वेश्चन है ना आपको चुटकियों में समझ आ जाएगा। तो यार पहले तो हम क्वेश्चन को समझते हैं कि आखिर हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, explain why this and this are composite number. देखो यार, पहले तो बच्चों को ना यही नहीं पता होता कि आखिर कंपोजिट नंबर होते क्या हैं। तो देखो प्राइम नंबर तो तुम्हें पता है ना, प्राइम नंबर क्या होते हैं। जैसे प्राइम नंबर क्या होते हैं, फॉर एग्जांपल टू है, थ्री है, फाइव है, सेवन है, इलेवन है, थर्टीन है, ये सारे क्या हैं, प्राइम नंबर है। तो मेरे ख्याल से प्राइम नंबर तो आपको पता होगा। तो अब ये समझ लो जितने भी आज तक नंबर बने हैं ना, उसमें से प्राइम नंबर को हटा लो और जो जो नंबर बच गए ना वो आपके कंपोजिट नंबर होते हैं। सिंपल, इतना इजी तरीके से मैंने बता दिया। यानी कि जो जो नंबर प्राइम नंबर होते हैं ना, उनको छोड़ के जितने भी नंबर बच गए वो सारे कंपोजिट नंबर है। फॉर एग्जाम्पल आपका जो फोर है ये कंपोजिट है, ठीक है, सिक्स हो गया आपका, एट हो गया, नाइन हो गया, टेन हो गया। अब देखो ये नंबर प्राइम नंबर नहीं है और ये नंबर प्राइम नंबर है, तो ये मान लो प्राइम नंबर को छोड़ के जितने भी नंबर बच गए वो आपके कंपोजिट नंबर होते हैं। क्लियर? तो बेसिकली आपको ये प्रूव करना है कि ये नंबर आपके कंपोजिट नंबर है। तो एक तरीके से अगर मैं ये प्रूव कर दूं कि ये नंबर आपके प्राइम नंबर नहीं है, तो अगर ये प्राइम नंबर नहीं है तो कंपोजिट नंबर होंगे, क्योंकि ऑप्शन तो दो ही है ना, या तो कोई नंबर प्राइम नंबर हो सकता है या फिर कंपोजिट होगा, दो ही ऑप्शन है। तो अगर मैं ये प्रूव कर दूं कि भाई साहब ये प्राइम नहीं है, तो अगर ये प्राइम नहीं है तो क्या ऑप्शन बच गया, ये कंपोजिट है। सिंपल, आया समझ आपको? क्लियर? तो आपको कंसेप्ट समझ आया कि अब इनको हम कंपोजिट कैसे प्रूव करेंगे। हम इनको ये दिखा देंगे कि भाई ये प्राइम नंबर नहीं है। क्लियर? अब ये बताओ कि किसी भी नंबर को अगर मेरे को ये दिखाना हो कि भाई ये प्राइम नंबर नहीं है तो कैसे दिखाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है जो नाइन है ये आपका प्राइम नंबर नहीं है, तो आप कैसे बताओगे कि भाई जो नाइन है ये प्राइम नंबर नहीं है, कैसे बताओगे? प्राइम नंबर की डेफिनेशन क्या होती है? प्राइम नंबर की तो डेफिनेशन ये होती है ना कि उसके दो फैक्टर होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे फाइव है, इस बेचारे के दो ही फैक्टर होंगे। कौन कौन से फैक्टर होंगे? एक तो ये खुद होगा और एक वन होगा। तो इसके दो ही फैक्टर हैं, यानी कि ये जो फाइव है ये दो ही नंबर से डिवाइड हो सकता है, या तो फाइव को वन डिवाइड कर सकता है या फिर फाइव को खुद फाइव डिवाइड कर सकता है। कोई और नंबर है ही नहीं जो फाइव को डिवाइड कर पाए। इसका मतलब प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिनको सिर्फ दो ही नंबर डिवाइड कर पाए, लेकिन कंपोजिट नंबर कौन से होते हैं जिनको दो से ज्यादा नंबर डिवाइड कर पाए। फॉर एग्जाम्पल जो नाइन है इसको वन भी डिवाइड कर सकता है, नाइन को थ्री भी डिवाइड कर सकता है, नाइन को आपका नाइन खुद भी डिवाइड कर सकता है। तो देखो नाइन को तीन नंबर डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन फाइव को दो ही नंबर डिवाइड कर सकते हैं। तो अगर मेरे को इनको कंपोजिट प्रूव करना है, तो अगर मैं इनको ये दिखा दूं कि भाई इन नंबर्स को दो से ज्यादा नंबर डिवाइड कर पा रहे हैं, इसका मतलब ये प्राइम नहीं है, राइट? और प्राइम नहीं है तो मतलब कंपोजिट है। कंसेप्ट समझ आया? तो अगर किसी भी नंबर को आपको कंपोजिट प्रूव करना है तो बस ये दिखा दो कि भाई इन नंबर्स को दो से ज्यादा नंबर डिवाइड कर सकते हैं, और जिनको दो से ज्यादा नंबर डिवाइड कर सकते हैं वो क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर होते हैं। कंसेप्ट समझ आया? फॉर एग्जांपल जैसे टेन है, टेन को देखो बहुत सारे नंबर डिवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल टेन को ऑब्वियस सी बात है टेन खुद डिवाइड कर सकता है, टेन को फाइव डिवाइड कर सकता है, टेन को टू भी डिवाइड कर सकता है, टेन को वन भी डिवाइड कर सकता है। तो देखो दो से ज़्यादा नंबर डिवाइड कर पा रहे हैं तो ये टेन क्या है, कंपोजिट नंबर है। तो वो नंबर जिनको दो से ज़्यादा नंबर डिवाइड कर पाए उनको बोलते हैं कंपोजिट नंबर। और एक और बात याद रखना, कंपोजिट नंबर्स को लिखने का ना एक सिंपल तरीका होता है, मैं बताता हूँ। कोई भी कंपोजिट नंबर होगा ना वो देखो इस तरीके से लिखा जा सकता है। जैसे टेन को क्या लिख सकते हैं, टेन को लिख सकते हैं one into two into five, right. तो दो से ज़्यादा नंबर आए हैं यहाँ पे, राइट। लेकिन प्राइम नंबर को देखो फाइव है, फाइव इंटू वन, बस दो ही नंबर है। तो प्राइम नंबर में है ना दो ही नंबर में लिखा जा सकता है, लेकिन कंपोजिट नंबर्स में दो से ज़्यादा नंबर आते हैं। इसीलिए अगर मैं इनको ये दिखा दूं कि भाई इनको लिखने का जो तरीका है ना वो दो से ज़्यादा नंबर आ रहे हैं, तो ये कंपोजिट नंबर होंगे। क्लियर? अब देखो मैं आपको सिंपल तरीके से समझाता हूँ कि आखिर इसको पेपर में लिखोगे कैसे। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे दो नंबर दे रखे हैं, एक ये और एक ये। तो पहले हम ये वाला उठा लेते हैं। तो seven into eleven into thirteen into, अरे इंटू नहीं है यहाँ पे प्लस है, सॉरी यहाँ पे प्लस थर्टीन है। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे इतने आगे में भी थर्टीन है और लास्ट में भी थर्टीन है, तो थर्टीन कॉमन आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। तो थर्टीन में एक काम करता हूँ, कॉमन ले लेता हूँ। तो यहाँ पे seven into eleven plus one, clear. थोड़ा सा और सोल्व करते हैं तो सेवन इंटू इलेवन कितना हो जाएगा, सेवेंटी सेवन प्लस वन, और थर्टीन इंटू सेवेंटी एट आ गया। और थर्टीन इंटू सेवेंटी एट कितना होता है, ये होता है आपका एक हज़ार चौदह। क्लियर? तो ये मेरा सोल्व करने पर कितना आ गया, एक हज़ार चौदह। तो अब अगर मेरे को एक हज़ार चौदह को कंपोजिट दिखाना है, यानी कि एक हज़ार चौदह को मैं दो से ज़्यादा नंबर्स में स्प्लिट करके लिख सकता हूँ, राइट? मानते हो ना, तभी तो कंपोजिट होगा ना, वरना अगर दो में लिखूंगा तो ये प्राइम हो जाएगा। तो इसीलिए मैं दिखाऊंगा आपको कि एक हज़ार चौदह को जो है ना वो दो से ज़्यादा नंबर्स में स्प्लिट करके लिखा जा सकता है। तो एक हज़ार चौदह को मैं कैसे स्प्लिट करूंगा, इसको मैं लिख सकता हूं two into three into thirteen into thirteen, right. अब ये स्प्लिट करना वगैरह तो आपको पता होगा ना कैसे स्प्लिट करते हैं, अगर नहीं आता तो चलो मैं फिर भी बता देता हूँ आपको। अ, किसी भी नंबर को स्प्लिट करने के लिए आप उसके सिंपल प्राइम फैक्टर निकालो। एक हज़ार चौदह को दो से डिवाइड करोगे वगैरह वगैरह करोगे तो यहाँ पे लेफ्ट वाली जो नंबर है एक्चुअली में वो ये आएंगे, ठीक है, समझ में आया। तो इस तरीके से किसी भी नंबर को हम स्प्लिट कर सकते हैं ये प्राइम फैक्टर वाला मेथड यूज करके। क्लियर? तो अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे एक हज़ार चौदह को मैंने कितने नंबर्स में स्प्लिट कर दिया, आप देखोगे तो चार नंबर में स्प्लिट कर दिया। और आपको मैंने बताया था ना कि अगर दो से ज़्यादा नंबर्स में स्प्लिट कर पाएंगे तो that will be composite. Clear? तो इसलिए आप लास्ट में लिख दोगे एज 1014 has more factors, ठीक है, मोर फैक्टर्स, इस एक टर्म को क्या बोलते हैं, फैक्टर बोलते हैं, ठीक है, has more factors than 2, so it is, so it is composite number. Clear आया समझ आपको? तो पहला पार्ट मैंने देखो कंपोजिट आपको प्रूव करके दिखा दिया, ठीक है। देखो यार मैं थोड़ा सा ना बाकी टीचर्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा स्लो समझाता हूँ, ठीक है। हो सकता है बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया आप तो बहुत स्लो पढ़ाते हो, बट यार देखो मैं ना बहुत टॉपिक के बिल्कुल ना डीप में चला जाता हूँ। मैं ये मानता हूँ कि यार अगर बच्चा 10 छोटी छोटी वीडियो देख रहा है ना, उससे बढ़िया है कि एक बड़ी वीडियो देख ले। मेन ये नहीं है कि वो कितनी वीडियोज़ देख रहा है, मेन ये है कि चाहे वो एक ही वीडियो देखे लेकिन कंसेप्ट जो है ना वो इसके दिमाग में इस तरीके से घुस जाए कि यार वो पूरी उम्र कभी भूल ही ना पाए। अगर अब तुम्हें लाइफ में कभी भी है ना कंपोजिट नंबर प्रूव करने वाला क्वेश्चन आ जाएगा ना, तो तुम चुटकियों में कर दोगे, क्योंकि तुम्हें क्या करके दिखाना होगा कि भाई कंपोजिट नंबर प्रूव करना है, इसका मतलब कि उस नंबर को हमें दो से ज्यादा नंबर्स में स्प्लिट करके दिखाना है, दैट्स इट। अब देखो ये जो सेकंड पार्ट है ना, ये भी देखो तुम बहुत चुटकियों में कर लोगे। तो सेकंड नंबर को भी हम चुटकियों में सोल्व करके देखते हैं। N two four into three into two into one plus five. अब देखो बहुत सारे बच्चे यहाँ बोलेंगे कि भैया यहाँ पे क्या हमें 5 कॉमन लेना जरूरी है? बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ऐसा कोई रूल नहीं है कि भाई तुम्हें 5 कॉमन लेना ही लेना है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तुम डायरेक्ट कैलकुलेशन करके इनको सोल्व करने के बाद जो नंबर आएगा ना उसको भी स्प्लिट करके दिखा सकते हो, वो भी चलेगा। देखो मैं एक काम करता हूँ, तुम्हें, अ, बिना कॉमन लिए सोल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे टीचर है ना बोलते बोलते हैं करके नहीं दिखाते, मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो एक काम करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट इनको मल्टीप्लाई कर देता हूँ। इनको यार मल्टीप्लाई करने पर आपका आएगा 5040 और साथ में प्लस फाइव है, तो ये आ गया टोटल आपका 5045, ठीक है। तो मैंने देखो बिना कॉमन लिए डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया। अब मेरा सोल्व करने पर ये नंबर आ गया। अब मेरे को इसको कंपोजिट प्रूव करके दिखाना है, मतलब इसको मुझे दो से ज्यादा नंबर्स में स्प्लिट करके दिखाना होगा। तो आपको पता है ना स्प्लिट कैसे करते हैं, अभी मैंने बताया था ना स्प्लिट करते कैसे हैं। अब 5045 आया है, तो 5045 को हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से स्प्लिट करके देखेंगे कि इसके कितने फैक्टर बन सकते हैं, और ऑब्वियस सी बात है दो से ज़्यादा ही फैक्टर बनेंगे। क्लियर? तो 5045 जो है वो आपका 2 से भी डिवाइड नहीं हो रहा, 3 से भी डिवाइड नहीं हो रहा, ये आपका डिवाइड होगा 5 से, ठीक है। 5 से डिवाइड जाएगा ये आपका 1009 पे, और जो 1009 है ना वो खुद एक प्राइम नंबर है। तो हम 5045 को क्या लिख सकते हैं, five into one zero zero nine. अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया यहाँ पे दो फैक्टर आए हैं, दो फैक्टर है मतलब ये प्राइम नंबर है। ऐसा नहीं है, जो 1 है ना वो हर किसी का फैक्टर होता है, तो यहाँ पे ना 1 भी लिखोगे ठीक है। चाहे देखो प्राइम नंबर ले लो, फॉर एग्जांपल 11 जो है प्राइम नंबर है, तो 11 के फैक्टर क्या क्या बन सकते हैं, 11 और 1। तो 11 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 11 इंटू वन। तो देखो 1 तो यहाँ पे भी लिखा गया है ना, तो 1 तो भाई आएगा ही आएगा, चाहे प्राइम नंबर हो चाहे कंपोजिट नंबर हो, 1 आपको लिखना पड़ेगा। अब जैसे 11 है, 11 प्राइम नंबर था, उसमें भी देखो 1 आया। अब फॉर एग्जाम्पल मैं कोई कंपोजिट नंबर ले लेता हूँ, जैसे 4 ले लेता हूँ। अब 4 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 4 को मैं लिख सकता हूँ two into two into one. तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी 1 आ रहा है, राइट। तो 1 तो आएगा ही आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई ये कंपोजिट नंबर है तो यहाँ 1 नहीं आएगा, ऐसा नहीं है, 1 तो आएगा ही आएगा। अब ऑब्वियस ही बात है, देखो यहाँ पे आपके 3 फैक्टर बन गए, यानी कि 2 से ज्यादा फैक्टर हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे as 5045 has more than, more than, देखो यार ये राइट वाली चीज आपको नोट डाउन नहीं करनी है, ठीक है, ये मैं बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। As 5045 has more than 2 factors so it is composite number. Simple, आया समझ आपको कंसेप्ट? ओके, तो देखो यार बहुत ही वैसे तो छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कमेंट सेक्शन में कि भैया इतना छोटा सा क्वेश्चन तो आपने तो पूरा लंबा बना दिया। ऐसा नहीं है यार, ठीक है। बात ये नहीं है कि ये वीडियो कितनी लंबी बनी है, बात ये है कि तुम्हें समझ आया कि नहीं आया, वो मेन है, ठीक है। अब 10 तुम अलग-अलग छोटी-छोटी वीडियो देख लो, समझ नहीं आ रहा तो क्या फायदा है फिर वो, राइट। इसीलिए मैं ये चाहता हूँ कि यार बच्चा एक ही वीडियो देखे और उसका जो कंसेप्ट है ना वो क्लियर हो जाए। तो होप करता हूँ यार ये जो क्वेश्चन है ना वो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। एंड अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया ना तो किसका वेट कर रहे हो यार, जल्दी से वो लाइक बटन दबा दो ना, क्योंकि जब तक तुम लाइक बटन दबाओगे नहीं ना तब तक यूट्यूब को पता नहीं चलेगा कि यार मैं कितना बढ़िया पढ़ाता हूँ। तो लाइक बटन दबाओ ताकि इस वीडियो को यूट्यूब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की हेल्प हो सके, ठीक है। और चैनल को तो यार बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं इसी टाइप की जो वीडियोस है वो अपने चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे ना तो क्या होगा, मैं जब भी अगली वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको पता चल जाएगा। और जाते जाते यार वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कर देना, ठीक है, ताकि उनकी भी इस वीडियो से हेल्प हो सके। तो गाइज मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day.